दोस्तों, इस क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन रिसेंटली सिविल सर्विसेज 2022 में पूछा गया है। आपको एक साइड में अशोक के मेजर Rock edicts का नाम दिया गया है और दूसरे साइड में बताना है कि वो किस स्टेट के अंदर है। इसी तरीके से जब हम दो तीन सालों पहले जाते हैं तो हम देखते हैं हमसे पूछा गया है कि किस इंस्क्रिप्शन में अशोक को रेन्यो अशोका के रूप में मेंशन किया गया है और ऑप्शन थे हमारे पास चार। तो इससे एक साल पहले अगर हम देखें तो 2016 में भी एक क्वेश्चन देखने को मिला जिसमें हमसे पूछा गया कि अशोक के अभिलेखों को सबसे पहले किस, सबसे पहली बार किस आर्कियोलॉजिस्ट ने डिसाइफर किया, किस आर्कियोलॉजिस्ट ने पढ़ा, और ये हमारे पास चार ऑप्शन थे। तो हमने अभी क्या देखा कि 2017 में, 16 में, 22 में, इससे पहले जब हम थोड़े पुराने सवालों को देखते हैं तो ये क्वेश्चन देखिए 1993 से रिपीटेड था, जिसमें आपसे पूछा गया था कि अशोक के अभिलेखों को पढ़ने वाले पहले स्कॉलर कौन थे। तो आप कह सकते हैं बिल्कुल ये जो सेम क्वेश्चन है 1993 वाला, ये सवाल 2016 में हमें देखने को मिला। थोड़ा जब हम और पुराने सवालों को देखते हैं तो देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि कौन सी जो स्क्रिप्ट है ये राइट से लेफ्ट लिखी जाती है और इस स्क्रिप्ट का भी प्रयोग अशोक के अभिलेखों में हुआ है। और अगर हम कुछ क्वेश्चन देखें तो इस क्वेश्चन को देखिए, इसमें आपसे पूछा गया था कि किस कौन से जो रॉयल ऑर्डर है, यानी उसी तरीके की बात है एडिक्ट वगैरह की ही, जो फूड ग्रेन के प्रिजर्वेशन की बात करता है ताकि देश को संकट से बचाया जा सके। और इसमें भी अगर आप देखेंगे तो अशोक से ही एसोसिएटेड जो है ऑप्शन वगैरह भी देखने को मिल रहे हैं। इसके बाद अगर हम देखें और क्वेश्चंस तो 1998 में भी हम क्वेश्चन देख सकते हैं। अभी वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे ही, ठीक है। कुछ स्टेट पीएससी के रिसेंट में आप क्वेश्चन देख सकते हैं यहाँ पे। इसी तरीके से और भी स्टेट पीएससी के कुछ इंपॉर्टेंट वाले सवाल हैं। इवन UPSC के द्वारा जो सीएपीएफ के एग्जाम होते हैं, इसमें भी आप बहुत सारे सवाल देख सकते हैं। और ये जो क्वेश्चन है इनकी इन डेप्थ एनालिसिस हम करने वाले हैं। सो जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और आप देख रहे हैं facets of UPSC. दोस्तों इस वीडियो में जैसा कि मैंने बताया, हम इंस्क्रिप्शन पर तो बात करेंगे ही, इसके साथ ही जो Rock edicts होते हैं, Rock edicts, इसे हम कंप्लीट पढ़ेंगे और सारे Rock edicts मैं आपको बताऊंगा। और जब आप क्वेश्चन वगैरह देखेंगे तो आपको कंप्लीट क्लैरिटी मिल जाएगी कि Rock एडिक्ट से किस तरीके के सवाल बनते हैं, क्या मेजर Rock एडिक्ट से बनते हैं या माइनर Rock एडिक्ट से बनते हैं, और ये जो क्वेश्चन होते हैं इनका नेचर कैसा होता है, क्या ये सिर्फ फैक्ट बेस्ड पूछ लेते हैं या किसी चीज़ को एसोसिएट करके पूछते हैं। तो यहाँ पे हम UPSC के द्वारा जितने भी एग्जाम्स होते हैं, सिविल सर्विसेज, सीडीएस, एनडीए, सारे के इंस्क्रिप्शन और Rock edicts वाले क्वेश्चन को कवर करेंगे और डिटेल में स्टडी करेंगे। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप, आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि आप जब भी क्वेश्चन देखें तो पहले वीडियो पॉज करके आप उस क्वेश्चन को खुद से अटेम्प्ट करने का प्रयास करें। ऑब्वियसली आप स्किप भी कर सकते हैं, तभी वीडियो में आगे बढ़ें।
देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, आपसे पूछा गया है कि किस राजा को एक इंस्क्रिप्शन में सुप्रीम बीइंग के रूप में डिस्क्राइब किया गया है कि ये गुड के प्रोस्पेरिटी के जो है कारण है, यानी इनके कारण समृद्धि आती है और बैड यानी बुरी चीज़ों का ये नाश करते हैं, डिस्ट्रक्शन करते हैं। ऑप्शन है हमारे पास गौतमीपुत्र सातकर्णी, कनिष्क, समुद्रगुप्त और हर्षवर्धन। सो UPSC के जो एग्जाम्स होते हैं खास तौर से डिफेंस वाले, इनमें जब आप देखेंगे तो ज़्यादातर इतिहास के सवाल आपको थीम सीरीज़ की जो एनसीईआरटी आती है न्यू वाली, इससे देखने को मिलेंगे। ये मैंने कंप्लीट पढ़ाई है, आई थिंक चार साढ़े चार घंटे की वीडियो है जिसमें आप कंप्लीट पढ़ सकते हैं, चैनल पर ही मिल जाएगी, ठीक है। तो इसमें हमने जो चैप्टर था हमारा किंग फार्मर्स एंड टाउन्स वाला, इसमें हमने डिस्कस किया था कि कैसे हम देखते हैं इतिहास में कई सारे जो राजा हैं ये अपने मंत्री को आदेश देते हैं कि आप एक प्रशस्ति लिखें, कहाँ पे, किसी पत्थर बड़े से चट्टान वगैरह में, ताकि ये चीज़ें लंबे समय तक रहें। तो इसी कड़ी में हम प्रयाग प्रशस्ति की बात करते हैं और ये जो प्रयाग प्रशस्ति है ये किस राजा की तारीफ में लिखा गया है, समुद्रगुप्त की। ध्यान रखिएगा समुद्रगुप्त एक काफ़ी पावरफुल किंग होते हैं गुप्ता डायनेस्टी के। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि आप कमेंट में ये बताएँ कि समुद्रगुप्त किनके बेटे होते हैं। हाँ, फिलहाल हम प्रयाग प्रशस्ति की बात कर रहे हैं। प्रयाग प्रशस्ति का दूसरा नाम है Allahabad pillar inscription. Pillar inscription यानी एक पिलर है, इसमें इंस्क्रिप्शन है यानी बातें लिखी गई हैं। अभी हम देख लेंगे इंस्क्रिप्शन एडिक्ट वगैरह इनमें क्या डिफरेंसेस हैं। तो ये जो प्रयाग प्रशस्ति है ये संस्कृत भाषा में लिखी गई है। ये आपके कॉपी में सीधे नोट हो जानी चाहिए क्योंकि आप देखेंगे काफ़ी सारे सवाल जो है इनसे पूछे गए हैं। इतने सारे सवाल हैं, मतलब मैं अभी सारे questions one by one cover करने वाला हूँ, आप सारा देख पाएंगे कि किस तरीके से ये रिपीट किया जा रहा है। अच्छा, ये लिखा किनके द्वारा गया है? हरिसेन के द्वारा। हरिसेन कौन थे? तो समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे, कोर्ट पोएट थे समुद्रगुप्त के। तो कई बार तो डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है कि समुद्रगुप्त के कोर्ट पोएट कौन थे, तो हरिसेन ध्यान रखिएगा। हाँ, तो यहाँ हम सोर्स फोर पढ़ते हैं। इसमें कहा गया है इन प्रेज ऑफ समुद्रगुप्त, यानी समुद्रगुप्त की प्रशंसा में। यह प्रयाग प्रशस्ति से लिया गया लाइन्स है। प्रयाग प्रशस्ति में क्या लिखा गया ये चीज़ें हमें ना ही याद करनी है, ना ही इनमें कुछ ज़्यादा सोचना है, बट आप नेचर देखिए लिखने का कि किस तरीके से बातों को रिप्रेजेंट किया गया है राजा के विषय में। तो ये हम देखते हैं, he was without an antagonist on earth, यानी इनके कोई शत्रु नहीं है इस अर्थ में। By the overflowing of the multitude of many God good qualities adorned by hundred of good action has wiped off the fame of other king with the soles of his foot. यानी ये कहा जा रहा है कि इनमें काफ़ी सारी क्वालिटीज़ हैं, हंड्रेड ऑफ गुड एक्शन है, ठीक है, और अपने पैरों से इन्होंने बाकी राजाओं के जो फेम है उसे ख़त्म कर दिया है। ही इज़ पुरुष सुप्रीम बीइंग, यानी ये सबसे महान व्यक्ति हैं। चाहे आप बात कर लें प्रोस्पेरिटी लाने की, चाहे आप बात कर लें डिस्ट्रक्शन की, ये इस लाइन को ध्यान से पढ़िए, इस वाले लाइन को क्या लिखा है कि डिस्ट्रक्शन ऑफ द बैड, ठीक है, and prosperity of the good.
हाँ, तो ये लाइन देखिए, prosperity of the good and destruction of the bad, तो आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन सी समुद्रगुप्त। अब क्या ये चीज़ हमें इतना ध्यान से पढ़ना था एग्जाम में तभी ये क्वेश्चन हो पाता? नहीं, देखिए जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे ना तो ये इस तरीके का टोन वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा देखेंगे, ठीक है। तो अभी मैं आपको चीज़ें रिकॉल करवा दूँ। इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन जिसे प्रयाग प्रशस्ति कहते हैं, प्रयाग प्रशस्ति। ये जो प्रयाग प्रशस्ति है किस भाषा में लिखी गई है? संस्कृत में लिखी गई है। किनके द्वारा लिखी गई है? हरिसेन के द्वारा। हरिसेन है कौन? कोर्ट पोएट है। किनके कोर्ट पोएट है? समुद्रगुप्त के कोर्ट पोएट। अच्छा, अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए ये सेम लाइन वाला जो क्वेश्चन है ये कई बार C D S N D A में पूछा गया है, तो हम बार-बार एक ही क्वेश्चन नहीं लेंगे, बस आप समझ जाइए कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या पूछा गया? वही पूछा गया, प्रयाग प्रशस्ति में किस राजा की तारीफ की गई है? आंसर स्ट्रेट फॉरवर्ड है इसका, समुद्रगुप्त। हाँ, ये क्वेश्चन भी देखिए, ये सवाल सी डी एस 2016 में पूछा गया है और ये इसमें आपसे पूछा गया है कि प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त की काफ़ी सारी एट्रीब्यूट्स क्वालिटीज़ बताई गई हैं, तो इनमें से कौन सी नहीं है। अगेन ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा लॉजिकल है, लॉजिक से सॉल्व होगा, देखते हैं। पहला ये कहा गया शार्प एंड पॉलिश्ड इंटेलेक्ट, यानी इनकी जो इंटेलेक्ट है, समझ है, ये बहुत ही शार्प है। दूसरा अकम्प्लिश्ड स्कल्पचर, स्कल्पचर मतलब मूर्तिकार, तो ये काफ़ी एक तरीके से प्रवीण मूर्तिकार है, एक्सपर्ट है मूर्ति बनाने में। तीसरा ये कहा गया फाइन म्यूजिकल परफॉर्मेंसेज, यानी म्यूजिक में इनकी बहुत अच्छी समझ है। और चौथा ये कहा जा रहा है poetical talent of a genius, यानी ये काफ़ी ज़्यादा पोएट, पोएट्री में माहिर है, लिखने पढ़ने की बात यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो अब आप एक बात सोचिए कि समुद्रगुप्त एक किंग है और किंग का मूर्ति बनाने से डायरेक्टली क्या एसोसिएशन होगा, तो इस कारण से इसका आंसर है ऑप्शन बी। बाकी अभी हमने देखा कि समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में बताया गया है कि बहुत ज़्यादा अच्छे कर्मों के लिए है, जाने जाते हैं और इनमें हज़ार गुड क्वालिटीज़ हैं, काफ़ी समझदार है, काफ़ी इंटेलेक्चुअल है, तो ये तो होगा ही, ऑब्वियस सी बात है। अच्छा, आपने ये भी सुना होगा कि गुप्त वंश के कई सारे राजाओं ने सिक्कों में म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट वगैरह उत्कीर्ण कराए हैं। समुद्रगुप्त के कंटेक्स्ट में भी हम ऐसा सुनते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है म्यूजिकल परफॉर्मेंसेज एसोसिएटेड होंगी। पोएटिक टैलेंट के तो थे ही है, तो इस कारण से इसका ऑप्शन बी आंसर होता है। ये सब बातें भी एन सी ई आर टी में है, बट इतनी चीज़ें पढ़ना याद रखना पॉसिबल नहीं होता, तो वहाँ पे आप थोड़ा आइडिया लगा सकते हैं कि अगर कोई मंत्री है वो अपने राजा के बारे में लिख रहा है तो कौन-कौन सी बातें ऐड करेगा, ठीक है। और हाँ, एक बात और बता दूँ, इतिहासकार कई बार इन चीज़ों से अपना संबंध नहीं रखते हैं, कहते हैं कि उनका मतलब अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू होता है, बट आप एक जनरल अंडरस्टैंडिंग लेकर के चलें कि हम जो बातें इंस्क्रिप्शन में लिखी गई है उस पर विश्वास कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो मैटर नहीं करता। बट आपसे पूछा जाएगा क्वेश्चन कि इंस्क्रिप्शन में लिखा क्या गया है, ठीक है, समझ रहे हैं ना इस बात को आप। आगे बढ़ते हैं।
हाँ, तो ये सारी बातें हैं, ये पीडीएफ में आप पढ़ लेंगे आराम से। प्रयाग प्रशस्ति जैसा कि मैंने बात करी गुप्ता एम्पायर समुद्रगुप्त से एसोसिएटेड है, काफ़ी सारे इनमें टैलेंट है, जैसे शार्प और पॉलिश्ड इंटेलेक्ट है, फाइन म्यूजिकल परफॉर्मेंसेज है, पोएटिक टैलेंट है। ये काफ़ी टफ सा सवाल सी ए पी एफ 2017 में देखने को मिला। यह भी इलाहाबाद प्रशस्ति से ही संबंधित है। पहला ये कहा जा रहा है it clearly presents the Gupta empire as the epicentre of a complex web of varied political relationship. यानी बताया जा रहा है कि जो गुप्ता एम्पायर है ये एपी सेंटर है। एपी सेंटर का मतलब ये हमने ज्योग्राफी वाले लेक्चर्स में भी कवर किया है अर्थक्वेक के संदर्भ में। तो मेरा आपसे ये सवाल है कि हाइपोसेंटर और एपी सेंटर में क्या फ़र्क है और फोकस किसे कहते हैं, हाइपोसेंटर को या एपी सेंटर को? हाँ, तो फिलहाल हम इसकी बात कर रहे हैं कि मेन सेंटर में जो है गुप्ता एम्पायर को बताया गया है और इनका पॉलिटिकल रिलेशनशिप है और ये कॉम्प्लेक्स वेब के जैसा है, यानी कई सारे इनके पॉलिटिकल एसोसिएशंस देखने को मिलते हैं बाकी सारे एम्पायर्स के साथ। दूसरा ये कहा जा रहा है जो लाइन 15 है, यानी कई सारे लाइन्स है ना इलाहाबाद प्रशस्ति में, उसमें जो लाइन 15 है ये रेफर करता है कि ये कोटा फैमिली के एक राजा की कैप्चरिंग है, यानी बंदी बनाया गया है किंग के द्वारा। तीसरा ये कहा जा रहा है कि समुद्रगुप्त का जो लाइन 23 है, अच्छा लाइन 23 ये रेफर करता है कि Samudragupta violently exterminating a number of kings of Aryavart, यानी आर्यवर्त के कई सारे राजाओं को एक्सटर्मिनेट किया जा रहा है समुद्रगुप्त के द्वारा। चौथा ये कहा जा रहा है जो लाइन 20 है ये रेफर करता है उन रूलर को जो ट्रिब्यूट वगैरह देते हैं। अब आप ये बात सोचिए कि अगर आपको गलत क्वेश्चन बनाना है, ठीक है, आपको प्रयाग प्रशस्ति के बारे में इंफॉर्मेशन है और आपको एक गलत क्वेश्चन फ्रेम करना है, तो किसके ज़्यादा चांसेस हैं आप क्वेश्चन आसानी से गलत बना पाओगे? ऑब्वियस सी बात है जिनमें फैक्ट हो। जो बातें जनरल अंडरस्टैंडिंग की हैं, क्या उनमें गलती बनाना, उनमें क्वेश्चन को गलत फ्रेम करना काफ़ी मुश्किल नहीं है? ऑब्वियस सी बात है मुश्किल है। इनमें फैक्ट है, इनमें फैक्ट है, इनमें फैक्ट है, तीनों गलत। आंसर क्या ऑप्शन है? क्योंकि आप खुद ही सोचिए कि चाहे वो कोई भी डायनेस्टी हो, हम कैसे कह सकते हैं कि उसके पॉलिटिकल एसोसिएशन बाकी डायनेस्टीज के साथ सेंटर में होंगे या नहीं, क्योंकि ज़्यादातर राजा हम देखते हैं इतिहास में मैक्सिमम जो डायनेस्टीज हैं वो बाकी डायनेस्टीज के साथ एसोसिएशन रखती ही हैं। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन देख करके घबराना नहीं है, बल्कि ये तो और ज़्यादा ईजी होते हैं। तो क्योंकि हंड्रेड परसेंट ये बात सही होगी कि जिनमें फैक्ट नहीं है वो आंसर सही होगा। इतना बड़ा था गुप्ता एम्पायर, काफ़ी माइटी डायनेस्टी थी, तो इनके तो complex web of varied political relationships होंगे ही बाकी किंग्स के साथ, बाकी डायनेस्टीज के साथ। सो नाउ हम आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो ये सब बातें हैं, काफ़ी आसान सी बातें। Inscriptions में चार तरीके के रूलर्स की बात की गई है और जिनके अलग अलग रिलेशंस है किंग्स के साथ, यानी समुद्रगुप्त के साथ। जैसे एक तो वो जिन्हें हटा दिया गया है, अपरूट कर दिया गया है राजा के द्वारा, उखाड़ फेंका गया है। दूसरा ये जिन्होंने ईमानदारी से सरेंडर कर लिया। मतलब वही सब बातें हैं कि किंग की जो है तारीफ ऐसे तो डायरेक्टली तारीफ नहीं ना की जाएगी और कितनी की जा सकती है, इसलिए अलग अलग वेज देखने को मिलते हैं।
नाउ हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, और ये सी ए पी एफ 2023 का सवाल है। आपसे पूछा गया है which of the following political centre find a mention in Ashokan inscription. Ashok के अभिलेखों में किसे एक पॉलिटिकल सेंटर के रूप में देखने को मिला? इंद्रप्रस्थ, कौशाम्बी, सुवर्णगिरी या Kandahar. So themes in Indian history वाला जो चैप्टर है किंग्स फार्मर्स एंड टाउन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपने देखा होगा जब मैं इस चैप्टर को पढ़ा रहा था हमने काफ़ी सारे लेक्चर्स कवर किए थे इस पर, और जब हमने डिटेल में भी डिस्कशन किया तो हमने सारे क्वेश्चंस कवर किए थे। हाँ, तो I don't know PDF में इसका फॉन्ट इतना अजीब कैसे है किस वाले में। तो देखिए, खैर थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री में हम बात कर रहे हैं कि अशोक के टाइम पे, हाँ, कि पॉलिटिकल सेंटर्स क्या क्या थे एम्पायर के। तो जो कैपिटल थी वो पाटलिपुत्रा थी, और जो प्रोविंशियल सेंटर थे यानी प्रांतों में जो सेंटर है कौन कौन से थे, तो वो थे तक्षशिला, उज्जैनी, तोसाली और सुवर्णगिरी। ये चारों ही जो प्रोविंशियल सेंटर है ये अशोक के अभिलेखों में मेंशन्ड है। अब ये नाम पढ़ करके आपको नहीं छोड़ देना है, ये आपका काम है कि आप इन चीज़ों को मैप में लोकेट करें, इसलिए हमने अलग से मैपिंग पर सेशन करी और इन सारी चीज़ों को कवर किया था। यही सेम बात मैंने आपको एन आई ओ एस वाली बुक से भी बताई थी कि जो मौर्यन ब्यूरोक्रेसी है, जो मौर्यन एम्पायर है, वो चार प्रांतों में बटा हुआ था। रॉयल कैपिटल यानी राजा की जो मुख्य राजधानी है वो पाटलिपुत्रा थी, और अशोक के अभिलेखों से हमें चार प्रोविंशियल कैपिटल के बारे में जानकारी मिलती है। पहला तोसाली है जो कि ईस्ट में है ऑब्वियसली, इसके बाद उज्जैन है जो कि वेस्ट में है, सुवर्णगिरी है जो कि साउथ में है, और इसके बाद तक्षशिला है जो कि हमें तक्षशिला है जो कि हमें पाकिस्तान में देखने को मिलता है, यानी ये सबसे ज़्यादा नॉर्दर्न मोस्ट प्रोविंशियल सेंटर है। तो क्या आपको चारों नाम ध्यान है? ठीक है, तक्षशिला, उज्जैनी, तोसाली और Suvarnagiri. Answer is option C. अब देखिए ये चीज़ें आपको अलग से रटनी नहीं है, जैसा कि मैंने कहा कि जब आप किसी भी इंपॉर्टेंट मेजर डायनेस्टी को कवर कर रहे हैं तो उस टाइम पे आपका ये काम बनता है कि आप देखें कि कौन-कौन से सेंटर हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लोकेशंस, इंपॉर्टेंट सिटीज़ उस टाइम पे थ्राइव कर रही थी। तो इस कारण से जब आप मैपिंग करेंगे तभी ये चीज़ें, इस तरीके के क्वेश्चन आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं। हाँ, इस क्वेश्चन को देखिए, ये भी सी ए पी एफ का ही है 2023 का। तो इसमें आपसे क्या पूछा गया, करेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है। पहला ये कहा जा रहा है ब्राह्मी, जिसका इस्तेमाल अशोक के कई सारे अभिलेखों को लिखने में किया गया है, इसमें लोकल वेरिएशन देखने को मिलते हैं, यानी जिस क्षेत्र में है उस क्षेत्र से एडोप्शन, एडप्टेशन है और काफ़ी सारे वेरिएशन है, बदलाव है लेटर्स में। दूसरा ये कहा जा रहा है the system of hieroglyphic writing was developed in ancient Mesopotamia. तो प्राचीन मेसोपोटामिया में हायरोग्लाइफिक राइटिंग का सिस्टम देखने को मिला। अभी देखते हैं ये हायरोग्लाइफिक क्या है। इसके बाद कहा गया कुनाई फॉर्म जो राइटिंग है ये इजिप्ट में देखने को मिली। और चौथा ये कहा जा रहा है जो खरोष्ठी लिपि है ये सदर्न पार्ट में यूज की गई है। आपको करेक्ट बताना है, इनकरेक्ट नहीं।
सो क्लास ट्वेल्थ में जिस तरीके की थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री है, उसी तरीके से Class 11th में हमें थीम्स इन वर्ल्ड हिस्ट्री देखने को मिलती है एनसीईआरटी में। तो ये बेसिकली वर्ल्ड हिस्ट्री वाले, अ, टॉपिक से है। सबसे पहले टाइमलाइन वगैरह के बारे में समझाया गया है कि किस टाइम पे क्या डेवलप हुआ, और इसी में हम देखेंगे तो समय की शुरुआत के बारे में बताया गया है कि सबसे पहले समय जो है किस तरीके से मेज़र किया गया, ठीक है, और इसके बाद क्या क्या कौन कौन से जो मेजर सिविलाइजेशंस रहे जिन्होंने इन सब चीज़ों में अपना योगदान दिया। तो इसी के च-, सेकेंड चैप्टर में आप देखेंगे कि राइटिंग की शुरुआत कैसे हुई, इस पर बात की गई है। हमें पता है हर समाज में अपनी भाषा होती है जिसे एक सर्टेन साउंड से बोला जाता है ताकि उनकी कुछ सर्टेन मीनिंग हो। ये वर्बल कम्युनिकेशन है और राइटिंग कम्युनिकेशन जो है, अ, राइटिंग जो लिखने का जो तरीका है ये भी वर्बल कम्युनिकेशन का ही पार्ट है, लेकिन तरीका अलग है। जब हम बात करते हैं किसी राइटिंग की या किसी स्क्रिप्ट की तो इसका मतलब है कि जो स्पोकन साउंड है, जैसे अभी मैंने कुछ कहा, लेट सपोज मैंने ए कहा, तो इसे मैं विजिबल रिप्रेजेंटेशन दे पाऊँ, ये होता है एक स्क्रिप्ट का मतलब, एक राइटिंग का मतलब। जो अब हम प्राचीन मेसोपोटामियन की बात करते हैं तो first Mesopotamian tablets written around thirty two hundred B C E, यानी मेसोपोटामियंस ने सबसे पहले जो है थर्टी टू हंड्रेड बी सी में लिखना प्रारंभ किया। आपको ध्यान होगा कि हड़प्पा सभ्यता का भी टाइमलाइन जो है इसके कंटेम्पररी है, ठीक है। तो इस वजह से क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है हड़प्पन सिविलाइजेशन के टाइम पे मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन क्या उसकी कंटेम्पररी थी, तो ऑब्वियसली थी, ध्यान रखिएगा इसे। कई बार हम देखते हैं कि ट्रेड वगैरह के भी हमें काफ़ी ज़्यादा साइंस देखने को मिलते हैं कि हाँ ट्रेडिंग भी हो रही थी। आई होप आप मेसोपोटामियन रीजन समझते हैं, हम इराक वाले रीजन की बात कर रहे हैं जहाँ पे काफ़ी प्राचीन सिविलाइजेशन एग्जिस्ट करती थी। हाँ आगे समझते हैं। तो हमने बात करी कि मेसोपोटामियन ने थर्टी टू हंड्रेड बी सी में लिखना शुरू किया और ये जो है पिक्चर लाइक साइन थे। ये जो पाँच हज़ार लिस्ट थी ऑक्सन की, फिश की, ब्रेड की, लिस्ट ऑफ गुड्स जो कि, अ, brought in to और distributed from the temples of Uruk, a city in the south, तो गुड्स वगैरह को एक तरीके से लिस्ट करने का काम किया गया। इसके बाद जो है writing, uh, began when society needed to keep record of transaction, तो जो लेन देन हो रहा था उसे एक तरीके से रिकॉर्ड रखने के लिए उसका राइटिंग की शुरुआत देखने को मिलती है। हाँ, ये देखिए कुनाइफॉर्म राइटिंग को, कुनाइफॉर्म राइटिंग को जो कि मेसोपोटामियन के द्वारा यूज़ की गई, आप देख सकते हैं किस तरीके से लेटर्स को पिक्चर्स के थ्रू रिप्रेजेंट किया गया। यहाँ पे और भी डिटेल, डिटेलिंग दी गई है, नॉट इंपॉर्टेंट, ठीक है, बट थोड़ा पढ़ लेते हैं, इंटरेस्टिंग है काफ़ी। रीड कट मतलब लकड़ी को लेकर के इस तरीके से काट दिया गया और उसके बाद he would press wedge shaped, तो इसमें वेज शेप्ड जो है प्रेसिंग की गई और इसी को कुनाइफॉर्म साइन कहा गया। और ये काफ़ी पुरानी बात है। इसके बाद जो है इसे धूप में सुखा दिया गया और इसके बाद जो क्ले है वो मजबूत हो गई और इस तरीके से जो टेबलेट्स है वो इनडिस्ट्रक्टिबल हो गए। ऑब्वियसली बात है इनडिस्ट्रक्टिबल रहे तभी तो इतने सालों बाद हम समझ पाए इन चीज़ों को। और यही बात है जब हम कंपेयर करते हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन को बाकी सिविलाइजेशन से, तो कई बार हम देखते हैं कि हड़प्पन के जो सील्स हैं, हड़प्पन के जो स्क्रिप्ट है वो अभी तक अनडिसाइफर्ड है। इस कारण से हमें कई बार लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन कुछ चीज़ों में देखने को मिलती है। हालांकि हमारे पास अभी भी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है और इसके लिए हमारे आर्कियोलॉजिस्ट ने बहुत मेहनत करी है।
हालाँकि मेसोपोटामियन वाला हम देख पा रहे हैं कि जैसा कि उनके जो कुनाइफॉर्म राइटिंग है उन्हें हम समझ पाए हैं। हाँ, ये देखिए, and it is because of this wealth of sources that we know so much more about the Mesopotamian than we do about contemporary India. तो जैसा कि मैंने आपसे कहा कि जब यहाँ पे Harappan civilization, Indus valley civilization थी, उस टाइम पे मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन थी, बट इन्होंने चूंकि इनके जो लेखन है वो एग्जिस्ट करें और हम इन्हें पढ़ भी पाएँ, तो इस कारण से हमें ज़्यादा जानकारी मिलती है मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन के बारे में। हायरोग्लिफिक के बारे में हम डिटेल में नहीं पढ़ेंगे, सेम आप समझ लीजिए कि इजिप्ट के केस में हमें हायरोग्लिफिक स्क्रिप्ट देखने को मिलती है। तो ऑब्वियस सी बातें हैं, दोनों गलत हैं। कुनाइफॉर्म यहाँ पे मेसोपोटामिया होगा, हायरोग्लिफिक इजिप्ट में होगा, दोनों स्वैप कर दिया गया है। खरोष्ठी सदर्न पार्ट बिल्कुल गलत है। खरोष्ठी हम देखते हैं खासतौर से वेस्टर्न नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। और मानसेहरा और शाहबाजगढ़ी जो कि पाकिस्तान वगैरह में है, इनमें हम देखते हैं कि हमें खरोष्ठी स्क्रिप्ट देखने को मिलती है। तो तीनों गलत है, आंसर क्या है? ऑप्शन ए। जो ब्राह्मी है ना, ब्राह्मी स्क्रिप्ट हम देखते हैं नॉर्दर्न इंडिया में और अशोक के अभिलेखों में ओवरऑल सबसे ज़्यादा प्रयोग की गई है। कौन सी ब्राह्मी स्क्रिप्ट? ये जो ब्राह्मी स्क्रिप्ट है इनमें लोकल वेरिएशन भी देखने को मिलते हैं क्षेत्रों के अनुसार। तो यही एक खास बात भी थी अशोक के विषय में कि जहाँ जो भाषा प्रयोग की जा रही थी, जो स्क्रिप्ट ज़्यादा यूज़ में थी, मतलब आम बोलचाल वाली भाषा, उनका भी इस्तेमाल देखने को मिला, इस कारण से काफ़ी पॉपुलैरिटी थी। इवन आप ये चीज़ आगे भी देखते हैं कि जब कई सारे टाइम पे हम देखते हैं जब किसी बात को प्रोपेगेट करने की बात आती है तो उस टाइम पे जो लोकल लैंग्वेज है वो बहुत ज़्यादा काम आता है। खैर ये सब बातें मैंने लिख दी है। अच्छा हाँ, ये क्वेश्चन पहले नहीं पूछा गया, काफ़ी टफ है, ये दो थोड़ा नोट कर लीजिएगा क्योंकि हम सभी ऑप्शंस की एनालिसिस करते हैं। मैं चाहता तो ये बात डायरेक्टली बता करके आगे बढ़ सकता था, बट मैं चाहता हूँ कि अगर कल को कभी हायरोग्लिफिक पूछ लें तो ये ना लगे कि कहाँ से पूछ लिया। हाँ नेक्स्ट देखिए, अच्छा ये केव वाला हम बाद में कवर कर लेंगे, बाद में चीज़ें छूट ही जाती है इसलिए अभी ही कवर कर लेते हैं। देखिए क्या कहा गया, बेसनगर, क्या ये सेवाइट केव ट्रेड केव श्राइन है? भाज, क्या ये बुद्धिस्ट केव है? सीतान वसाल, क्या ये जैन केव्स है? करेक्टली मैच आपको बताना था। तो देखिए बेसनगर इंस्क्रिप्शन की अगर हम बात करें तो ये सेकेंड सेंचुरी बीसी में हमें देखने को मिलेगा भिलसा मध्य प्रदेश से, और ये शुंग डायनेस्टी से संबंधित है। Very very important, star mark कर लीजिए, कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है। और ये डेडिकेटेड है कृष्ण जी को, भगवान कृष्ण को वसुदेव के रूप में डेडिकेट किया गया है। अब खास बात क्या है वो देखिए, एक ग्रीक एम्बेसडर होते हैं, इनका नाम है हेलियोडोरस। इन्होंने कृष्ण को देवदेव यानी गॉड ऑफ गॉड्स कहा है, और इस कारण से मतलब एक बड़ी यूनिक बात देखने को मिलती है कि जो भी लोग यहाँ पे आए इसके कल्चर को एक तरीके से एडेप्ट कर लिए, ठीक है। और ये जो इंस्क्रिप्शन है ये दिखाती है कि भगवान कृष्ण वासुदेव जो कल्ट है इवन ग्रीक्स में भी कितने ज़्यादा पॉपुलर थे। तो ये है बेसनगर इंस्क्रिप्शन की खासियत। और ये चीज़ देखिए फाइन आर्ट्स में है, फाइन आर्ट्स में है जो हमारी आर्ट एंड कल्चर के लिए यूज की जाने वाली एन सी ई आर टी है, उसे भी मैं जल्द ही एक लेक्चर में पूरा ख़त्म कर दूंगा। प्लीज़ वेट, मुझे पता है कई सारे लोगों ने मुझे कहा है, बट ठीक है, वन बाय वन हम कवर कर रहे हैं चीज़ों को।
फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो भाज केव्स की हमने बारे, भाज केव्स के बारे में हमने बात करी, ये तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है, कई बार पूछा भी गया है, तो ध्यान रखिएगा। ये सबसे पहली बात तो ये कि ये सेकेंड सेंचुरी बीसी की है और महाराष्ट्र में है और ये बुद्धिज़्म से एसोसिएटेड है, ये दो बातें इंपॉर्टेंट है। इसके बाद सीतान वसाल केव की अगर हम बात करें तो ये तमिलनाडु में है और ये जैनिज्म से एसोसिएटेड है। तो जैसा कि हमने देखा कि जो बेसनगर है ये वसुदेव यानी भगवान कृष्ण से एसोसिएटेड है, तो सेवाइट केव ट्रेडिशन नहीं है, बाकी के सही हैं। तो पेयर्स वाली बात थी, ठीक है, तो टू और थ्री जो है वो सही है। आगे देखते हैं, हाँ ये भी थोड़ा देख लीजिए, भगवतीज़म के बारे में जब पूछा जाएगा कि अर्लीस्ट एविडेंस कौन सा है, तो अभी हमने देखा ये कि गरुड़ा कॉलम, हाँ ये बात भी इस वजह से मैंने इस क्वेश्चन को लिया है, कई बार ये पूछ लेते हैं गरुड़ पिलर इंस्क्रिप्शन, ठीक है, तो ये बेसनगर वाले पिलर इंस्क्रिप्शन को ही कहा गया है, जो कि सेकेंड सेंचुरी बीसी की है, वसुदेव यानी भगवान कृष्ण से एसोसिएटेड है। ये क्वेश्चन देखिए, हरिसेन के द्वारा क्या कंपोज किया गया, अभी हमने ये कवर किया है। नासिक इंस्क्रिप्शन, प्रयाग प्रशस्ति, देवपारा या हाथी गुम्फा, तो आंसर क्या होगा इसका, ऑब्वियस सी बात है प्रयाग प्रशस्ति ऑफ समुद्रगुप्त। ये क्वेश्चन मैंने जानबूझ करके बाद में लिया, अभी हमने दस पंद्रह मिनट पढ़ाई करी तो मैं भी दिमाग से स्लिप कर गया हो जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं, अब फिर से ये चीज़ें रिफ्रेश रहेंगी। हाँ आगे देखिए, तो चार हमें दिया गया रोंगली मैच बताना है, Prayag Prashasti, Harisena, Junagadh inscription Rudradaman, Bhitari inscription Pulakeshin second और धौली इंस्क्रिप्शन अशोका। तो देखिए यहाँ पे जो भितारी इंस्क्रिप्शन है ना, ये पुलकेशिन सेकेंड का नहीं है, ये भितारी इंस्क्रिप्शन स्कंदगुप्त का है। स्कंदगुप्त जो है गुप्त डायनेस्टी के ही रूलर होते हैं, ये बात जो है यहाँ पे गलत है, बाकी तीनों बिल्कुल सही है। आगे देखिए, हाँ तो अशोक को, अच्छा अब अशोकन एडिक्ट्स वाले सवाल है, तो थोड़ा मैं पहले ब्रीफ में आपको समझा दूँ इंस्क्रिप्शन क्या होता है, एडिक्ट क्या होता है। तो देखिए हमने इंस्क्रिप्शन पर जब हम बात करते हैं तो इंस्क्रिप्शन का मतलब होता है कि कोई हार्ड सब्सटेंस है, लेट सपोज कोई रॉक है और इस रॉक में अगर कोई किंग ऑर्डर देते हैं कि आप इन बातों को शामिल करिए, लिखिए, तो इसमें जो लिखने का काम होगा, ये लेखन वाली जो बात है ये कहलाएगी इंस्क्रिप्शन। हिंदी में कहते हैं, हिंदी में कहते हैं अभिलेख, ठीक है, यह है इंस्क्रिप्शन का मतलब। और थोड़ा एडिक्ट की बात करते हैं, एडिक्ट का मतलब क्या होता है, तो देखिए एडिक्ट का मतलब होता है अध्यादेश। जैसे हम प्रेजेंट डे में देखते हैं ना कि प्रेसिडेंट और गवर्नर ये ऑर्डिनेंस इशू करते हैं, तो एडिक्ट भी एक तरीके का ऑर्डिनेंस था जो कि किंग के द्वारा इशू किया जाता था। और इसमें इसे किसमें लिखा जाता होगा, ऑब्वियस सी बात है पेरिसेबल नॉन पेरिसेबल दोनों तरीके के मटेरियल में लिखा जाता होगा, बट जो नॉन पेरिसेबल है वो बच गए हैं, ठीक है। और हार्ड सब्सटेंस में लिखे जाने की मंशा ही यही रहती होगी कि सालों सालों तक ये चीज़ें कुछ ना हो और आने वाली जनरेशन भी समझ पाए कि किंग का क्या ऑर्डर रहा होगा। खैर हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाँ तो अशोक के अभिलेखों के ऊपर काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए हैं, तो मैं सोच रहा हूँ पहले हम इसे कवर कर लें या क्वेश्चन देख लें इनकी।
तो आइए पहले ब्रीफ में समझ लेते हैं, फिर क्वेश्चन देखेंगे और फिर उसी टाइम पे रिवीजन भी हो जाएगा। तो तीन तरीके के भाषा यूज किए गए अशोक के अभिलेखों में, प्राकृत, ग्रीक और अरमेइक। अब ये जो एडिक्ट है ये नॉन स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्म में, यानी प्राकृत का जो सबसे प्राचीन रूप है, इस भाषा में हमें देखने को मिलते हैं। ये जो प्राकृत के इंस्क्रिप्शन है ये ब्राह्मी और खरोष्ठी स्क्रिप्ट में लिखे गए हैं। देखिए स्क्रिप्ट अलग चीज़ है, भाषा अलग चीज़ है। जैसे अगर हम हिंदी भाषा कहेंगे तो देवनागरी स्क्रिप्ट <coughs> देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखी जाती है। तो इसी तरीके से हम देखते हैं कि प्राकृत जो है ये ब्राह्मी, खरोष्ठी, ये सब स्क्रिप्ट है। पहले इस डिफरेंस को समझ लीजिए। अभी हम देखेंगे क्वेश्चन में आप कंफ्यूज हो सकते हैं। तो जब भी आपसे स्क्रिप्ट पूछा जाएगा तो ब्राह्मी खरोष्ठी स्क्रिप्ट ध्यान रखेंगे, भाषा में आपको समझना पड़ेगा कि प्राकृत जो है ये देखने को मिलेगा। अब ये बात यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है, पाकिस्तान में जो इंस्क्रिप्शन देखने को मिले वो खरोष्ठी स्क्रिप्ट में है। और खरोष्ठी स्क्रिप्ट की खास बात क्या है कि ये राइट टू लेफ्ट लिखी जाती है, है ना, जैसे उर्दू लिखी जाती है। बाकी के जो एडिक्ट्स हैं ये ग्रीक या अरमेइक में है। जैसे कांधार एडिक्ट की हम बात करते हैं तो ये ग्रीक में है केवल। तो इससे हमें क्या देखने को मिल रहा है कि हमें अलग-अलग स्क्रिप्ट भी यूज, अलग-अलग लैंग्वेजेस भी यूज किए गए हैं। अगर हम अशोक के मेजर रॉक एडिक्ट की बात करते हैं, मेजर और माइनर क्या डिफरेंस है वो भी समझ लेते हैं। देखिए जो मेजर रॉक एडिक्ट है ना, इनमें डिटेल में बातें बताई गई हैं किंग के द्वारा। ये लार्ज रॉक्स में इंस्क्राइब्ड हमें देखने को मिलती हैं, बट कांधार वाला जो ये केवल स्टोन में लिखा गया है। ये सब बातें इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक जनरल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। अभी हम काफ़ी सारे क्वेश्चन करेंगे तो वहाँ पे आपको कंप्लीट क्लैरिटी मिल जाएगी कि किस तरीके के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। सो नाउ बात करते हैं अशोक के 14 मेजर रॉक एडिक्ट की। देखिए बेसिक एन सी ई आर टीज़ में भी ये चीज़ें कवर्ड हैं, जैसे चैप्टर 8 आप देखेंगे क्लास 6 का, हाल ही में मैंने इसे कंप्लीट कवर किया, आप देख सकते हैं चैनल से। अशोक वो राजा है जिसने कभी जो जिसने युद्ध की नीति को सदा के लिए त्याग दिया, ठीक है। इसमें काफ़ी बड़े एम्पायर के बारे में बताया गया है। और इसके बाद जब हम देखते हैं तो यहीं पे हमें ये मैप देखने को मिलता है और इस मैप से कई बार क्वेश्चन आए हैं। अभी रिसेंट वाला जो क्वेश्चन हम देखेंगे ये भी इस मैप से ही पूछा गया था। तो ये आपका काम है कि आप इसे ड्रॉ करके अपने हाथों से लोकेट करें वन बाय वन, तभी जो है ये चीज़ें याद होंगी, अदरवाइज़ काफ़ी डिफिकल्ट होगा। अब मैं तो इसे बार बार पढ़ा रहा हूँ, काफ़ी टाइम से पढ़ा रहा हूँ, 3-4 सालों से, तो मुझे सारी चीज़ें दिमाग में बैठ गई हैं। खुद भी मैंने मैप से ड्राइंग करी है। तो ये एक्सरसाइज जब आप कर लेंगे तो काफ़ी अच्छे से क्लैरिटी मिल जाएगी और ब्लैंक मैप में भी आप चीज़ें फिल कर देंगे। सबसे पहले गौर करिए मानसेहरा और शाहबाजगढ़ी पर कहाँ है पाकिस्तान, let me zoom in. हाँ थोड़ा अनक्लियर है बट ठीक है, समझ आ रहा है, पाकिस्तान वाले रीजन में है मानसेहरा और शाहबाजगढ़ी। इसके बाद हम थोड़ा साउथ में देखते हैं तक्षशिला है। कांधार की लोकेशन देखिए अफगानिस्तान में है।
बाकी रीजन्स देखते हैं तो कालसी देखिए, ये जो कलसी है ये उत्तराखंड में, ठीक है। इसके बाद मेरठ वगैरह हमें पता है कहाँ है, लुम्बिनी बिहार में, लुम्बिनी सॉरी नेपाल वाले, हम ये बिल्कुल बॉर्डर पड़ता है, ठीक है। रामपुरवा है, लोरिया आराराज है। इसके बाद हमें सारनाथ देखने को मिलेगा। जौगोड़ा ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उड़ीसा में। इसके बाद येरागुड्डी देखिए, ध्यान रखिएगा ये भी। मास्की देखिए कर्नाटक में है, सन्नति मास्की वगैरह। सोपारा भी देखिए महाराष्ट्र में। ना वन बाय वन बात करते हैं मेजर Rock एडिक्ट की। तो जो पहला एडिक्ट है ये क्या बताता है, प्रोहिबिशन ऑफ एनिमल सेक्रीफाइस। ये बात देखिए कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई अशोक के द्वारा कि एनिमल सेक्रीफाइसेस को जो है ये प्रोहिबिट करना है, रोकना है। दूसरा देखिए second edict, no doubt Buddhism वगैरह का भी इन्फ्लुएंस यहाँ पे देखने को मिलेगा एडिक्ट्स में। सेकेंड एडिक्ट क्या है, मेडिकल ट्रीटमेंट किया जाना चाहिए ह्यूमन और एनिमल्स का, प्लांटिंग करना है बेनिफिशियल मेडिसिनल हर्ब्स को। और इसके बाद इसी में सेकेंड एडिक्ट में ही हम देखते हैं कि साउथ इंडिया के किंगडम्स को मेंशन किया गया है। पांड्य हमने पढ़ा है ये Ancient History के Crash कोर्स में, सत्यपुत्राज, केरला पुत्राज, तो ये साउथ इंडिया के जो किंगडम्स हैं उन्हें भी मेंशन किया गया है। थर्ड एडिक्ट की हम बात करते हैं तो अपने ऑफिसर्स का बताया गया है नाम कि किस तरीके से ये धम्मा को प्रीच करने का काम कर रहे हैं और बाकी सारी ड्यूटीज़ को परफॉर्म कर रहे हैं। फोर्थ एडिक्ट को जो हम देखते हैं तो लिखा गया है कि भेरी घोष, भेरी घोष मतलब ये रणभेरी वगैरह जो होते हैं ना वॉर में जो यूज किए जाते हैं, इनको रिप्लेस करना है धम्म घोष से। धम्म घोष का मतलब है वही बात है घुमा फिरा करके कि सारे जो है पीस की बात की जाएगी, टॉलरेंस की बात की जाएगी। इसके बाद king Ashoka attached greatest value to this duty. हाँ, आगे देखते हैं फिफ्थ एडिक्ट की बात करते हैं तो धम्म महामंता, तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। तो इसे कैसे एसोसिएट करिए, धर्म महामंत्री, क्योंकि ये पाली प्राकृत इन जो लोकल लैंग्वेजेस के इन्फ्लुएंस में धम्म महामत बना। तो धम्म महामत डायरेक्ट पूछते हैं, तो क्या काम है इनका, spread Dhamma within the kingdom, ठीक है। तो धम्म को प्रोपगेट करना, और यहाँ पे धम्म का मतलब डायरेक्टली आप धर्म से किसी रिलीजन से एसोसिएट ना करके इसे बाकी जो वर्चूज हैं उनसे एसोसिएट करें, ये बात खुद ही एडिक्ट्स में देखने को मिलती है। सिक्स्थ एडिक्ट की बात करते हैं तो पत्ती वेदिकाज, इस वर्ड को ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि ये अशोक के अभिलेख में डायरेक्टली लिखा गया है और ये टर्म अभी तक नहीं पूछा गया है, तो इंपॉर्टेंट है, रिपोर्टर को कहा जाता है पत्ती वेदिका, और ये मंत्री परिषद वगैरह के अपॉइंटमेंट की बात देखने को मिलती है। सेवेंथ एडिक्ट में क्या है, अगेन हम देखते हैं कि सेवेंथ एडिक्ट में रिलीजियस टॉलरेंस की बात की जा रही है। एट्थ एडिक्ट में कहा गया है कि जो रॉयल प्लेजर टूर है, जो विहार यात्रा है, जो घूमने के पर्पस है, उन्हें धम्म टूर यानी धर्म यात्रा से रिप्लेस किया जाना चाहिए। नाइन्थ एडिक्ट में बताया गया है कि जो बहुत सारे सेरेमनीज होते हैं उनका क्रिटिसिज्म है, उनकी कोई योग्यता नहीं है जो वेरियस सेरेमनीज है उनकी। टेंथ एडिक्ट में बताया गया कि किंग को कोई ग्लोरी, कोई फेम की ज़रूरत नहीं होती।
एलेवेंथ एडिक्ट में भी बताया गया कि धम्म का जो गिफ्ट है ये सबसे बड़ा गिफ्ट है। धम्म इंक्लूड गिविंग, अच्छा हाँ धम्म का मतलब देखिए जैसा कि मैंने कहा यहाँ पे क्लेरिफाई किया गया है इनके द्वारा, रिस्पेक्ट करना, बड़ों का सम्मान करना, ठीक है, स्लेव्स के प्रति भी गुड बिहेवियर रखना। ट्वेल्थ एडिक्ट में जब हम देखते हैं तो इथिजिका महामत्ता की बात की गई है। इथिजिका महामत्ता मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार इन्होंने पूछा है, मतलब वैसे महामंत्री जो वुमेन वेलफेयर के चार्ज में है, वुमेन वेलफेयर यानी महिलाओं के वेलफेयर, महिलाओं के कल्याण के इंचार्ज वाले महामंत्री इथिजिका महामत्ता, यह भी हमें अशोक के अभिलेख में देखने को मिलता है। थर्टींथ एडिक्ट देखिए, ना जाने इन्होंने कितनी बार पूछा है, कुछ ध्यान रहे या नहीं, बट इसे ज़रूर ध्यान रखिएगा कि जो जिस हम युद्ध की बात करते हैं, ठीक है, कौन से युद्ध की, कलिंग की, कलिंग वॉर का जो जिक्र है ये थर्टींथ Rock एडिक्ट में देखने को मिलता है। लगभग हर एग्जाम में ये पूछा ही गया है किसी ना किसी रूप में। Now one by one question देखते हैं। देखिए क्या कहा गया, अशोक के इंस्क्रिप्शन में अशोक को किस नाम से रेफर किया गया। देखिए इसका आंसर है प्रियदर्शी। तो ये आपको सभी एन सी ई आर टीज़ में देखने को मिल जाएगी। इनफैक्ट जो जिस चैप्टर की हम बात कर रहे हैं, जो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है किंग, फार्मर एंड टाउन, इनमें भी हम देखते हैं। Name of the ruler Ashoka is not mention in the inscription. Inscription में अशोक नाम डायरेक्टली नहीं देखने को मिलता, बल्कि क्या यूज किया गया, देवा नाम पिया। देवा नाम पिया मतलब beloved of the god. And Piyadasi, Piyadasi मतलब प्लीजेंट टू बिहोल्ड, यानी जिसे देखना काफ़ी मनमोहक हो, ठीक है, पियदस्सी यानी प्रियदर्शी, प्रियदर्शी दर्शन में प्रिय। इसके बाद हम देखते हैं कि देवा नाम पिया, देव नाम, देव नाम प्रिय, ठीक है, देव नाम प्रिय मतलब बिलवेड ऑफ द गॉड यानी भगवान के प्रिय। तो इस तरीके के जो है हमें वर्ड्स देखने को मिलते हैं। तो आई होप आप ध्यान रखेंगे इसे, प्रियदर्शी यानी पियदस्सी, दोनों ही टर्म यहाँ पे क्वेश्चन में दिए जा सकते हैं। ना आगे बढ़ते हैं। हाँ तो ये बात मैंने लिख दी है। नेक्स्ट देखिए, साउथ इंडिया के किंगडम्स का मेंशन जो है किस अभिलेख में देखने को मिलता है, किस अभिलेख में अभी हमने कवर किया था, सेकेंड मेजर Rock एडिक्ट में देखने को मिलता है। ये बात अभी हमने पढ़ी है। हाँ ये बात देखिए, मेंशंस साउथ इंडिया किंगडम्स। अगला सवाल देखिए, पूछा गया है कि संगम किंग, अ, संगम जो किंगडम है अशोक के किस मेजर Rock एडिक्ट में इनका जिक्र देखने को मिलता है। देखिए इसका आंसर है टू एंड थर्टीन। तो सेकंड के बारे में तो हमने देखा कि साउथ इंडिया के किंगडम्स की बात की गई, और जो थर्टीन्थ है ना, हाँ इनमें भी आप देखिए, the king considered victory by Dhamma to be foremost victory, यानी धम्म से जो जीत हासिल की गई है वो सबसे बड़ी विक्ट्री है। और इसी में मेंशन किया गया है by Dhamma on his Hellenistic neighbour, यानी जो हेलेनिस्टिक नेबर्स हैं, जो इनके ग्रीक नेबर्स हैं, हेलेनिस्टिक का मतलब ग्रीक होता है, जो इनके ग्रीक नेबर्स हैं जैसे एंटियोकस हैं और बाकी जो चोला पांड्याज हैं, ये इन सभी जो डायनेस्टीज़ हैं, जो इम्पोर्टेंट किंग्स हैं इनसे एसोसिएटेड, इन पर भी इन्होंने विक्ट्री की है। बट किन की विक्ट्री? धम्म की विक्ट्री। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि साउथ इंडिया के किंगडम्स का जिक्र सेकेंड और थर्टींथ दोनों Rock एडिक्ट में देखने को मिलता है। तो आंसर क्या होगा इसका? Option C. नेक्स्ट देखिए, नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में पूछा गया है कि अशोक के जो इंस्क्रिप्शन है, खास करके पेशावर के पास, ये हमें किस स्क्रिप्ट में देखने को मिलेंगे? ब्राह्मी, एरामिक, देवनागरी या खरोष्ठी। सो देखिए, खरोष्ठी के बारे में भी इसी चैप्टर में काफ़ी डिटेल में दिया गया कि किस तरीके से खरोष्ठी की डिसाइफरमेंट होती है, जो कि नॉर्थ वेस्ट में यूज की गई इंस्क्रिप्शन है, नॉर्थ वेस्ट में। तो ध्यान रखिएगा, बहुत बार पूछते हैं ये नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में जो है, खास करके पाकिस्तान वाले रीजन में, पाकिस्तान वाले रीजन हमें कौन सी स्क्रिप्ट देखने को मिलती है? खरोष्ठी। दोस्तों ये जो बुक्स है थीम्स एनसीईआरटी के उसी चैप्टर का, इसे जितना स्टार मार्क कर लें उतना कम है। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिले, तो उम्मीद है आप इसे ध्यान से समझेंगे। देखिए जो ज़्यादातर अशोक के अभिलेख हैं ये प्राकृत भाषा में है, जैसा कि मैंने बताया प्राकृत एक लैंग्वेज है, ठीक है, और प्राकृत के आर्किक फॉर्म का यूज़ देखने को मिलता है। जबकि हम नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट की बात करते हैं तो हमें एरेमिक और ग्रीक का प्रयोग देखने को मिलता है। स्पेसिफिकली मैं बता दूं कि मैं किन Inscriptions को रेफर कर रहा हूं, बट फिलहाल आप देखिए कि ये जो प्राकृत वाले इंस्क्रिप्शन है ये ब्राह्मी स्क्रिप्ट में है, जबकि जो नॉर्थ वेस्ट वाले हैं ये खरोष्ठी स्क्रिप्ट में है, जबकि जो एरेमिक और ग्रीक है इनका इस्तेमाल अफगानिस्तान में देखने को मिलता है। काफ़ी चीज़ें कंफ्यूजिंग हो गई हैं। So let's go to map. हाँ, तो ये देखिए, ये है अफगानिस्तान और ये है पाकिस्तान। तो पाकिस्तान में आपको क्या ध्यान रखना, अगर आपसे स्क्रिप्ट पूछ ले तो खरोष्ठी होगा। अच्छा, ये नॉर्थ वाले जो पार्ट है ना, इनमें हमें इंडिया के नॉर्थ वाले पार्ट, इनमें हमें ऑब्वियस सी बात है ब्राह्मी देखने को मिलेगा, ठीक है, ब्राह्मी। और ये पाकिस्तान वाले पार्ट में खरोष्ठी, जबकि यहाँ आप देखोगे तो ग्रीक अरमेइक लैंग्वेज का, ग्रीक अरमेइक का प्रयोग देखने को मिलेगा, Greek Aramaic script, very very important. So ये जब क्वेश्चन पूछा गया 2022 में, तो तुरंत ही पेपर के 5 मिनट के बाद मैंने एनालिसिस करी थी। मैंने आपको एनसीईआरटी वाला रेफरेंस भी दिखाया था कि अफगानिस्तान में स्पेसिफिकली लिखा गया है कि ग्रीक अरमेइक स्क्रिप्ट का यूज़ किया गया है। फिर भी बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि नहीं नहीं खरोष्ठी की बात होगी। तो आप समझिए ना, हाँ ये साफ तो इन्होंने लिखा है the Aramaic and Greek script were used in Afghanistan. तो इस कारण से जो है अफगानिस्तान की जब बात ये पूछेंगे, अफगानिस्तान में कौन सा मेजर Rock एडिक्ट हमने देखा, क्या आपको ध्यान है? कमेंट करिए। पाकिस्तान में हमने दो देखे और अफगानिस्तान में एक मेजर देखा। देखिए आपको रिकॉल करना ही पड़ेगा, कोई तरीका नहीं है इसका। और ये चीज़ें जब आप पीछे पढ़ते जाए और आगे जब आप बढ़े तो तुरंत पीछे सोचे क्या जो हमने पढ़ा है वो ध्यान में है, यही सही तरीका है, ट्रस्ट मी। हाँ, तो आप जैसे अभी हमने अरमेइक और ग्रीक स्क्रिप्ट की बात करी तो ये हमें अफगानिस्तान में देखने को मिलते हैं।
तो आंसर इसका है ग्रीक अरमेइक। एक बात और बता दूं, कई बार अरमेइक को सरे कुना भी बोलते हैं। जस्ट एन एक्स्ट्रा इन्फो, किसी एनसीईआरटी वगैरह में नहीं देखने को मिलेगा, बट है इंपॉर्टेंट, मुझे लगा कि हाँ कई बार ऐसे भी पूछ सकते हैं, क्योंकि दोनों एक ही चीज़ है। सरे कुना भी कहा जाता है और कांधार की बात जैसा कि अभी हमने करी, ठीक है, हालांकि मैंने आंसर बता ही दिया, बट ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आंसर इसका डी, ये ऑफिशियल आंसर अभी आ गया है, ठीक है, ऑफिशियल आंसर में भी आप देखेंगे आपको आंसर डी मिलेगा, किसी तरह का आपको कोई कन्फ्यूजन मन में नहीं रखना है। हाँ, तो ये बात देख लीजिए कि पर प्राकृत जो लैंग्वेज है ये यूज किया गया नॉर्दर्न रीजन में। कई बार हम देखते हैं कि नॉर्थ वेस्ट में खरोष्ठी है, ये क्वेश्चन याद करिए, जे पी एस सी वाला जो भी हमने कवर करा। ग्रीक और अरमेइक वेस्ट में है, यानी बात की जा रही है अफगानिस्तान की, ये बात की जा रही है पाकिस्तान की। पाकिस्तान में दो मेजर साइट्स हैं। इसके बाद हमने ब्राह्मी देखा ईस्ट में। आई होप आपको ये कंप्लीट क्लियर मिल, क्लैरिटी मिल गई होगी। इस पे क्वेश्चन बनेगा, आप देखिएगा, पहले भी पूछा गया है ना। हम कुछ अदर इंपॉर्टेंट पिलर्स की बात करते हैं, इन पे भी काफ़ी सारे क्वेश्चन बने हैं। तो इलाहाबाद की अगर हम बात करेंगे, जिसे कोसाम या क्वींस एडिक्ट भी कहा जाता है, कौशाम्बी एडिक्ट, ठीक है, तो ये बताता है कि warns members of the Sangha against causing division in the rank. तो यही बात है कि जो संघ के मेंबर्स हैं, यानी जो बुद्धिज्म के अंदर के जो संघ देखने को मिलते थे, उनके, उनमें रैंकिंग के रूप में डिवाइड ना किया जाए, लोगों को एकता बना करके रखी जाए। इसके बाद हाँ, तो इसी एडिक्ट में जैसा कि हमने देखा, ये उसी पिलर इंस्क्रिप्शन की बात की जा रही समुद्रगुप्त वाली ही, तो दोनों ही इसी इंस्क्रिप्शन में ही एडिक्ट भी देखने को मिलता है, दोनों ही बातें हैं, एक तो अशोकन एडिक्ट है और दूसरा समुद्रगुप्त का इंस्क्रिप्शन है, दोनों एक ही पिलर के अंदर है। बाद में ऐसा माना जाता है जहांगीर वाज रिस्पॉन्सिबल था इसे इलाहाबाद के किले में रिमूव करवाने के लिए। गिरनार रॉक की बात करते हैं, गिरनार रॉक इंस्क्रिप्शन की। गिरनार कहाँ है, क्या आपको ध्यान है? हमने मैपिंग वाले लेक्चर में कवर किया है। ये किंग रुद्रदामन का है और इसके विषय में हमने पढ़ा था कि सुदर्शन झील को जो है पुष्यगुप्त के द्वारा कंस्ट्रक्ट कराया गया था, लेकिन इसके जो रिपेयरमेंट का काम है ये रुद्रदामन के द्वारा देखने को मिलता है। अब आपका ये काम है कि आप बताएं रुद्रदामन किस डायनेस्टी के हैं। क्रैश कोर्स में ही हमने कवर किया है ना, ध्यान है आपको। आगे बढ़ते हैं। कांधार, जैसा कि हमने देखा कि इसकी खास बात ही यही है कि आर्मेइक इंस्क्रिप्शन यानी ग्रीक और आर्मेइक, ठीक है, दोनों देखने को मिलता है इसमें, बाइलिंगुअल है इस कारण से। और किस जगह पे अभी हमने देखा है ये अफगानिस्तान में। Now Nigali Sagar, very very important, कहाँ है ये निगाली सागर? तो ये नेपाल में है। और इसमें माना गया है, इसमें बताया गया है बेसिकली इस इंस्क्रिप्शन में कि पहली बार जो स्तूपा का इनलार्जमेंट किया गया है, ठीक है, और बाद में अशोका विजिट करते हैं। और इसके बाद हम बात करते हैं रुमिनदेई की। ये रुमिनदेई और निगाली सागर दोनों ही नेपाल में है। तो रुमिनदेई इंस्क्रिप्शन जो है ये बुद्धा के बर्थ प्लेस को याद करने के लिए, कॉमेमोरेट करने के लिए अशोक ने लुम्बिनी विजिट किया था। इसके बाद वहाँ गांव के लोगों को टैक्स कंसेशन दिया था, टैक्स में छूट दी थी।
कौन सी छूट दी थी ये भी बताया कि बाली से एग्जेम्प्ट कर दिया गया। बाली एक तरीके का टैक्स था, कई बार इन्होंने पूछा है एग्जाम्स में, ठीक है, और केवल वन एट्थ ही आपको देना है भाग का। सन्नथी इंस्क्रिप्शन की बात करते हैं। ये जो सन्नथी इंस्क्रिप्शन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कर्नाटक में है। तो यहाँ आई थिंक मैंने नहीं लिखा है, इसे आप नोट कर लीजिए अलग से। सन्नथी इंस्क्रिप्शन को ही कनगनहल्ली स्तूपा या कनगनहल्ली इंस्क्रिप्शन बोलते हैं, और इसी में रेन्यो अशोका, रेन्यो अशोका या रेयो अशोका की बात की गई है, मतलब किंग अशोका, ठीक है। कलिंग एडिक्ट की बात करते हैं तो कहाँ है? जौगोड़ा में। अभी हमने मैप में ये कवर करा है, उड़ीसा में भौली और जौगोड़ा, धोली और जौगोड़ा, ये मिस्टेक है। हाँ, all men are my children, इसमें बताया गया सभी मनुष्य मेरे बच्चे हैं, अशोक के द्वारा कहा गया, मतलब रिस्पेक्ट वाली बात देखने को मिलेगी। इसके बाद हम, हम कवर करते हैं Saugora copper plate inscription and Mahasthan. ये जो है इंस्क्रिप्शन चंद्रगुप्त मौर्य का है और इसमें रिलीफ वाली, रिलीफ मेजर्स वाली बात देखने को मिलेगी। मगध में जब फेमाइन आएगा तो इसके लिए आपको रिलीफ मेजर्स लिए गए। एक इंपॉर्टेंट माइनर रॉक एडिक्ट है, माइनर है, ध्यान रखिएगा। इसमें बताया गया है कि अशोक जो है बुद्धिज्म में ग्रेजुअली कन्वर्ट किए हैं, ग्रेजुअली बुद्धिज्म को इन्होंने अपनाया है। ऐसा नहीं है कि आज इन्होंने अचानक कह दिया कि बुद्धिज्म हम अडॉप्ट करते हैं। ये बात मैं क्यों बता रहा हूँ अभी हम देखेंगे, ठीक है। ढाई साल लगभग लगे, सडन नहीं हुआ है। अलग अलग बुक्स अलग अलग तरीके से बताते हैं, जैसे कुछ जो बुक्स हैं ये बताते हैं कि एक मर्चेंट के द्वारा जो कि समुद्र से एसोसिएटेड थे, ठीक है, उनके द्वारा कन्वर्ट किया गया। कोई बोलते हैं उपगुप्त के द्वारा, तो अलग अलग स्टोरीज हैं, तो उनसे क्वेश्चन नहीं बनते हैं। देखिए क्या कहा जा रहा है, हाँ ये प्रीलिम्स का क्वेश्चन है, रेनो अशोका। तो अभी हमने देखा ये कनगनहल्ली सन्नथी कर्नाटक में। तो ये इमेज है, काफ़ी ज़्यादा ये चर्चा में आया था, बेसिकली ये करंट अफेयर्स का ही था। आप देख सकते हैं क्या लिखा है, excavated antiquities lying in an open area for last twenty years. तो इस कारण से काफ़ी ज़्यादा चर्चा में आया था सन्नति में। सन्नति एक स्मॉल विलेज है, भीमा नदी के तट पर है, कर्नाटक में, गुलबर्गा में। और इसके बाद ये कब प्रोमिनेंस में आया, जब एक टेंपल में कॉम्प्लेक्स कॉलेप्स कर गया था 1986 में, तब हमें देखने को मिला कॉलेप्स के बाद कि इसमें तो अशोक के अभिलेख हैं प्राकृत लैंग्वेज में, ब्राह्मी स्क्रिप्ट में। तो इस कारण से फिर बाद में इसे पढ़ा गया और फिर काफ़ी रिकग्निशन मिली, बेसिकली रेनो अशोका के रूप में आइडेंटिफाई किया गया। ये तो हमने डिस्कस कर लिया है। हाँ, ये क्वेश्चन देखिए सीडीएस का है। कहा गया है द इंस्क्रिप्शन जो है रुमिनदेही का, ये अशोक के धम्मा की डिटेलिंग देता है। ऑब्वियस सी बात है, ये नेपाल विजिट ही करने गए हैं इस काम से, ताकि बुद्धिज्म के एसोसिएटेड धम्मा वगैरह के बारे में बात की जा सके। इसके बाद हम निगाली सागर की बात देखने को मिलता है, तो इसमें बताया गया है कि कोना गामना स्तूपा को ये विजिट करते हैं। देखिए दोनों बातें यहाँ पे बिल्कुल सही हैं, तो बोथ होगा इसका आंसर।
I am really sorry friends, ये थोड़ी मिस्टेक हो गई, रुमिन देई की बात हमने नहीं देखी यहाँ पे। देखिए <laughs> दो, दोनों में कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। निगाली सागर, ठीक है, निगाली सागर में बेसिकली ये बात हमने पढ़ी थी, रुमिन देई में नहीं। तो रुमिन देई में तो हाँ, तो रुमिन देई में हम देखते हैं कि अशोका लुम्बिनी को विजिट करते हैं, टैक्स कंसेशन देते हैं, बट इसका मतलब ये नहीं कि विविड डिटेल्स देखने को मिलेंगे, बहुत ही डेप्थ में बात की गई है कि अशोका क्या धम्मा आइडियोलॉजी था, इन सब चीज़ों पर, ठीक है। तो ध्यान रखना है इस बात का। कई बार जो है स्टेटमेंट्स में ये जो वर्ड्स हैं, कीवर्ड्स हैं, ये भी काम कर जाते हैं, ये भी बताते हैं कि शब्द की गंभीरता कितनी है। तो आंसर इसका अपडेट कर लीजिएगा, आंसर इसका टू ओनली। नेक्स्ट देखिए क्या पूछा गया, Ashokan inscription of Mansehra and Shahbazgarhi. तो ये दोनों साइट्स हमने कहाँ देखे थे? ये दोनों साइट्स हमने देखे थे पाकिस्तान में। तो इसमें कोई तर, किसी तरह की कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि खरोष्ठी स्क्रिप्ट आएगा। बट लैंग्वेज ये भी आपसे पूछा गया, क्या ये प्राकृत होगा? फिर प्राकृत देखिए बस नॉर्दर्न इंडिया में, ठीक है, western part, north western part में नहीं देखने को मिलेगा। तो आंसर हम डी के साथ जाएंगे, एरामिक लैंग्वेज और खरोष्ठी स्क्रिप्ट। ये क्वेश्चन CDS 2022 का है, ठीक है। देखिए क्या कहा गया है, अशोकास फेथ इन बुद्धिज्म के बारे में पूछा गया है। Rummindei pillar inscription, Nigali pillar inscription बताते हैं कि अशोका का फेथ है बुद्धिज्म में, नो डाउट बताते हैं, बट विविड डिटेल्स वाली बात गलत हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि जब ये टैक्स में कंसेशन दे रहे हैं और बाकी सारी चीज़ें, तो ये बुद्धिज्म से ही एसोसिएटेड है। दूसरा ये कहा जा रहा है माइनर रॉक एडिक्ट ये एविडेंस देता है कि सडन चेंज में, यानी अचानक से ही परिवर्तित होते हैं, अशोका का जो फेथ है ये बुद्धिज्म में देखने को मिलता है। बिल्कुल गलत है, हमने देखा ढाई साल लगभग टाइम लगता है, बिल्कुल ये ग्रेजुअली जो है टर्न करते हैं बुद्धिज्म की ओर। तो सेकंड गलत है यहाँ पे, आंसर क्या होगा, वन ओनली। सो अभी हमने मैप से इन चीज़ों को लोकेट किया, अलग से हमने मैपिंग का लेक्चर भी कवर किया है। मैं कोई ऑप्शन दूंगा नहीं आपको, चारों आपको सही मैच करके कमेंट बॉक्स में लिखना है। यह सिविल सर्विसेज 2022 का क्वेश्चन है। उम्मीद है आपको इन वीडियो लेक्चर सीरीज से हेल्प मिल रही होगी। आप नेक्स्ट किस टॉपिक पर इस तरीके के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चाहते हैं ये कमेंट करके हमें बताएं। और अगर हिस्ट्री के इसी तरीके से आप लेक्चर को कंटिन्यू देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जो है आपको पूरी अपडेटेड प्लेलिस्ट मिल जाएगी और भी कई सारे लेक्चर्स इस इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के देखने को मिलेंगे। जल्द ही मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।